नमस्कार, मैं Astrologer Shikha Jain आज Lo Shu Grid में आपको मिसिंग नंबर के बारे में बताऊंगी। मिसिंग नंबर कौन सा? नंबर टू। ग्रिड के अंदर ये फिक्स नंबर होते हैं। इसके अंदर आप एज it is number अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखिए पूरी सन समेत, और फिर इसके अंदर एक एक नंबर करके आप फिक्स कर लीजिए। ये वीडियो भी मैंने पहले बना रखी है डिटेल में, आप जाइए और देखिए। आप बहुत आसानी से अपनी प्रिडिक्शन कर सकते हैं। प्रिडिक्शन ना कर पाए कोई बात नहीं, पर आप अपने बारे में कुछ तो जान ही सकते हैं। मैंने ड्राइवर, कंडक्टर नंबर, कुआं नंबर बताना, नम, निकालना सब बता रखा है। सबकी अलग-अलग वीडियो है जो कि हमारी प्लेलिस्ट भी है इसकी। आप जाके Lo Shu Grid की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, उसके अंदर सीक्वेंस में सारी मैंने वीडियो बना रखी है। आज हम बात करेंगे मिसिंग नंबर की। सभी नंबर तो हमारी Lo Shu Grid में फिक्स नहीं हो सकते हैं। हमारे चार्ट के अंदर जो नंबर दिए होते हैं, ऐसा तो है नहीं कि सारे ही नंबर आ जाएंगे। बहुत सारे नंबर, कुछ नंबर हमारे मिसिंग भी होते हैं उसके अंदर। तो मिसिंग नंबर ना, अगर कोई नंबर नहीं है तो क्या रिजल्ट आता है, आज हम उसकी बात करेंगे। आज हम बात करेंगे नंबर टू की। नंबर टू आपको पता ही है, वो चंद्रमा का होता है। चंद्रमा हमारे मन का कारक होता है और नंबर टू का जो बॉक्स होता है वो विवाह को भी दर्शाता है। विवाह हो गए, आपके संबंध हो गए, आपकी एसोसिएशन हो गई, इनको भी दर्शाता है। अगर दो नंबर मिसिंग है आपका कुंडली के अंदर, उसकी न्यूमरोलॉजी की कुंडली के अंदर, तो आपको आपका मन स्थिर नहीं रहेगा, इधर उधर भागेगा। और ये कई बार पितृदोष होता है हमारी कुंडली के अंदर। दो नंबर मिसिंग हो तो कुंडली के अंदर कई बार पितृदोष भी पाया जाता है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
मैंने देखा है अगर दो नंबर मिसिंग होता है तो व्यक्ति की कुंडली के अंदर पितृदोष भी होता है। ये हमारा पितृदोष को भी दर्शाता है। तो हमें इसके लिए पितृ, अपने पितरों को भी शांत करना चाहिए, उनको भी खुश करना चाहिए। दो नंबर अगर आपके कुंडली के अंदर नहीं है, न्यूमरोलॉजी की कुंडली के अंदर, तो आपके माता से संबंध खराब होंगे, आपको अपने विचार व्यक्त करने में बहुत दिक्कत आएगी, आप अपनी बात किसी से आसानी से कह नहीं पाएंगे, आप मन ही मन बहुत कई बार दुखी हो जाओगे। मैंने देखा है कई बार दो नंबर नहीं होता है, वो व्यक्ति अपनी दिमागी उलझनों में खोए रहते हैं, वो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि उन्हें किस तरफ जाना है, वो इसी तरफ रहते हैं कि मेरे को इस तरफ जाना है या उस तरफ जाना है। हमारे कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष का भी इस पे बहुत प्रभाव पड़ता है, क्योंकि चंद्रमा है ना, तो प्रभाव तो पड़ेगा ही। पूर्णमासी भी इसमें मेन रोल अदा करती है, तो इसके लिए हमें चंद्रमा की रोशनी में ज़रूर खड़े होना चाहिए। अपनी माता से अगर संबंध खराब है आपके तो उनसे बात करनी चाहिए, अपने संबंधों में सुधार लाना चाहिए। दो नंबर अगर मिसिंग होता है तो आपके वैवाहिक जीवन के अंदर बहुत असर पड़ता है, क्योंकि एक तो ये हमारे वैवाहिक जीवन को भी दिखाता है। पति पत्नी के अंदर छोटी छोटी बातें आपस में ना कह पाना, एक दूसरे की बातों को गलत समझ लेना, एक दूसरे की भावनाओं को ना समझना, तो आपस में मैंने देखा है दो नंबर मिसिंग होता है तो बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? अगर आपका दो नंबर मिसिंग है और आपके वैवाहिक जीवन में दिक्कत आ रही है तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ से बहुत इजीली देख सकते हैं, तो हम उसको सुधार कर सकते हैं। हमारा ये बताने का यही लक्ष्य है कि आप थोड़ा सा अपने व्यक्तित्व को थोड़ा सा अपना मॉडिफाई कर ले, जिससे कि आपको लाभ पहुंचे। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? अपनी जीवन साथी के साथ बैठ के, अपने पार्टनर के साथ बैठ के आराम से बात करनी चाहिए, उनको समझना चाहिए, उनको अपनी बात समझानी चाहिए। और अगर आपका बिजनेस पार्टनर है कोई, उससे भी आपके लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, उससे उसकी बातें भी आपको समझ में नहीं आती है या आप अपनी बात उसको नहीं समझा पाते हैं, तो इसका मतलब है आपकी कुंडली के अंदर दो नंबर मिसिंग है। दो नंबर मन का भी कारक होता है। आपकी वाइफ ने या आपके हस्बैंड ने आपको कुछ कह दिया, चाहे वो मजाक में ही कहा हो, आप बहुत दुखी हो जाते हो और उसको मन से लगा लेते हो, या चलते चलते कोई मजाक कर गया, आप उसको भी मन में बैठा लेते हो। तो ये नहीं करना चाहिए, आपको थोड़ा सा अपने व्यक्तित्व पे काम करना चाहिए। दो नंबर वाले अपनी बातों को सही साबित करने में, जिसकी जिनकी कुंडली के अंदर दो नंबर मिसिंग है, हम मिसिंग नंबर की बात कर रहे हैं, नहीं है, दो नंबर मिसिंग है, तो हम क्या करते हैं, हम ये करते हैं कि अपनी बात को सही साबित करने में हम लगे ही रहते हैं, चाहे वो बात गलत ही क्यों ना हो, हम उसको सही साबित करने में लगे रहते हैं। हम दूसरों के साथ कम्युनिकेशन नहीं कर पाते हैं, हम दूसरों की बात पे, अ, उनको तवज्जो नहीं देते हैं, हम अपनी बात पे तवज्जो देते हैं। ये थोड़ी सी इनके अंदर दिक्कत हो जाती है। टीम वर्क में इन्हें कार्य करने में बहुत दिक्कत होती है, ये टीम वर्क में कार्य नहीं कर सकते। और किसी चीज़ का नेतृत्व करना हो बिल्कुल भी नहीं, ये नहीं कर सकते हैं। ये थोड़ी सी इनके अंदर कमी होती है। धैर्य की इनमें बहुत कमी होती है। ये बहुत जल्दी परेशान हो जाते हैं, मन में बुरे बुरे विचार लाने लग जाते हैं। कोई अगर किसी कोई काम नहीं हो रहा है या कोई यात्रा पे गया है या कोई दिक्कत हो गई, कोई परेशानी हो गई, मन में दो मिनट लगेगा इन्हें बुरे विचार लाने में। उस सिचुएशन को समझेंगे नहीं, बस अपने मन में जो आया उसी को सत्य मान लेंगे। तो इनके अंदर थोड़ी धैर्य की भी कमी होती है। या इनको कह दिया जाए कि आप ये चीज़ अभी मत करिए या ये चीज़ अभी मत कहिए, तो इनको थोड़ा सा परेशानी होने लग जाती है। कभी खुश रहेंगे, कभी दुखी हो जाएंगे। ये तो चंद्रमा की प्रवृत्ति है। ये एक नंबर वालों से भी काफ़ी प्रभावित होते हैं, जिनकी कुंडली के अंदर एक नंबर होता है, क्योंकि चंद्रमा को रोशनी किससे मिलती है? एक नंबर वालों से मिलती है। तो थोड़ा सा अगर कुंडली के अंदर एक नंबर हो तो थोड़ी सी हेल्प मिल जाती है, थोड़ा सा ये डिसीज़न ले पाएंगे और अपनी बात को कह पाएंगे। तो अगर दो नंबर कुंडली के अंदर नहीं है और आपका एक नंबर है कुंडली के अंदर, तो थोड़ी सी उनको राहत मिल जाती है, एक नंबर उनको सपोर्ट कर देता है। दो नंबर वालों को के को चाहिए कि अपने वैवाहिक जीवन में शांति बनाने के लिए, अपने प्रेम संबंधों में शांति बनाने के लिए आराम से बैठें, बातचीत करें, नहीं तो इनके संबंध बहुत बिगड़ सकते हैं। दूसरा, किसी एसोसिएशन के साथ जुड़े हुए हैं और अपनी बात को व्यक्त नहीं कर पा रहे, अपने विचारों को नहीं कह पा रहे और मन ही मन सौ विचार बनाकर बैठे हुए हैं, तो उन्हें धीरे-धीरे व्यक्त करने की कोशिश करनी चाहिए और दूसरों के साथ मिलजुल के रहने की भी इन्हें कोशिश करनी चाहिए। देखिए, बहुत मिसिंग होती है, बहुत मुश्किल होती है वो चीज़ जो कुदरत ने हमें नहीं दी है, लेकिन हमारा जानने का यही तात्पर्य है कि हम उस चीज़ को अपनी लाइफ के अंदर इन्वॉल्व कर सकें, हम उस चीज़ को समझ सकें, हम उस चीज़ को कर सकें। तो इनको पीने के पानी को वेस्ट नहीं करना चाहिए, गलत कार्यों में नहीं पड़ना चाहिए। अगर गलत कार्य कोई करने हैं तो अगर कोई बड़ा बुज़ुर्ग है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ समझा रहा है, तो उस बात को समझना चाहिए। बाद में मन परेशान करेंगे, दुखी होएंगे, उसके कारण अपने आप को कोई बीमारी लगा लेंगे, तो उससे अच्छा तो ये है कि एक बारी दूसरे बंदे की बात सुन ले। अगर किसी का दो नंबर मिसिंग है, अगर सामने वाला बंदा या आपका पार्टनर या आपकी वाइफ आपको कुछ कह रही है, आपको कुछ समझाना चाहता है कोई, तो उसकी बात को थोड़ा सा तवज्जो देना चाहिए। संतुलन बनाने में थोड़ी सी इन्हें दिक्कत आती है, ये संतुलन नहीं बना पाते किसी चीज़ के अंदर। या तो चीज़ को बहुत ज़्यादा करेंगे या बिल्कुल करेंगे नहीं, मन मार के बैठ जाएंगे, बिल्कुल उदास होकर बैठ जाएंगे।
तो संतुलन एक जिन, जिन जीवन के अंदर बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। अगर आपके जीवन में संतुलन नहीं है तो बहुत दिक्कत हो सकती है। तो संतुलन बनाना बहुत ज़रूरी है। कभी ऐसा ना हो किसी को बहुत ज़्यादा दे दिया, कभी बहुत कम दे दिया। जहाँ ज़रूरत है वहाँ दिया ही नहीं, जहाँ ज़रूरत नहीं है वहाँ दे दिया। तो एक संतुलन बनाना बहुत ज़रूरी है जीवन के अंदर, और अपनी गलती को मानना भी चाहिए। तो दो नंबर अगर मिसिंग हो तो आपने देखा ना हमारे साथ क्या दिक्कतें आ सकती हैं। एक, अपने वैवाहिक जीवन को थोड़ा ठीक रखिए। अगर कोई आपकी पार्टनर अगर आपको कोई बात कह रही है या आपकी वाइफ कह रही है या आपका हस्बैंड कोई बात कह रहा है तो प्लीज़ उस बात को सुनिए। आपका पार्टनर है, बिजनेस पार्टनर है, आपका बॉस या आपके कुलीग कोई चीज़ कोई बात आपको कह रहे हैं तो उसको समझिए, उसको करिए। आज हमने बात करी दो नंबर मिसिंग की। आगे हम बात करेंगे और नंबर की जो हमारे न्यूमरो चार्ट में मिसिंग है।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
Thank you.